दोस्तो अगर अचानक से दुस्मन इस तरह पकड़ ले तब आप क्या करेंगे दोस्तो आज किस वीडियो में बहुत ही सिंपल ट्रिक बताऊंगा इसलिए आप वीडियो में बने रहेगा सुरू से अंत तक बीच में स्किप नहीं किजेगा नहीं तो आपको समझ में नहीं आ सके अगर अचानक से इस तरह दुस्मन पकड़ ले तो आपको करना क्या है इस तरह से ब्लॉक टू एटेक उसके बाद इस तरह से गिराना है देखें बहुत सिंपल ट्रीक है भाई उसके बाद मारना है फेस पंच पूरा पावर से मारना है भाई फेस पर तो अब मैं आपक तो अच्छे से सीखा देता हूं step by step ताकि आप सीख सकें अगर अचानक से पकड़ लिया माल लिजेगे आप रोट पर इस तरह से जा रहे हैं ठीक है अगर अचानक से इस तरह पकड़ लिया तो तुरेंट आपको करना क्या है इस तरह से block to attack और इस तरह से गिराना है टोक आइडी को follow कर लिजिए सहाबुद्दिन कराटे आप सर्च कर लिजिए टिक टोक पर जा करके और follow कर लिजिए वहाँ पर मैं बहुत सारा वीडियो डाल चुका हूं कर आचानक से पकड़ लिया ठीक है तो आपको करना क्या है इस तरह से block यहां attack फिर इस तरह से इस तरह से लेके जाना है अपने leg को और इस तरह से पटकना है ठीक है देखिए बहुत ही simple है उसके बाद पूरा power से मारना है इस जगह पर ठीक है लेकिन वाई मैं आपको मार के नहीं दिखाऊंगा क्योंकि चोट लग जाएगा मेरे student को ठीक है लेकिन आपको मैं slow करके दिखाया नहीं भाई किस तरह आपको करना है तो चलिए मैं आपको slow करके दिखाता हूँ पकड़ो प्रेम देखिए इस तरह पकड़ा अपने दोनों हैंड को अंदर से इस तरह से जाना है ठीक पंच को टाइट रखिए सबसे बेश्ट रहेगा आपको पंच टाइट रखना है इस तरह से अंदर से लेके जाना है आप देख सकते हैं भाई इस तरह अंदर से लेके जाना है इस तरह और इस तरह से ब्लॉक करना है उसके बाद आपको इस जगा पर एटेक क तूढ जाए इस तरह से मारना है उसके बाद क्या करना है ये वला जो आपका वाई इस तरह से harness है देखिए इस तरह से पकड़ना है और अपने leg को लेकर जाना है दूसर मन के पीछे और से गिराना है देखिए अit को इस साइट से करके दिखा रहा हूं सुलो ताकि आप सीख सके अगर पकड़ ले इस तरह से सुलो में दिखा रहा हूं वाई ताकि सीख सके तो आपको करना क्या है इस तरह से अंदर से लेके जाना है अपने दोनों हैंड को अंदर से इस तरह से लेके जाईए ब्लॉक हुआ उसके बाद यहां मारना है, देखिए, पूरा पावर से मारिए, उसके बाद देखिए, यह वाले हैंड से इस तरह पकड़ना है, और अपने लेग को लेके जाना है, पीछे और इस तरह से गिराना है, बहुत ही सिंपल ट्रीक है, उसके बाद फेस पंच मारना है, दोस्तों आ कर दिजिए इस वीडियो को और अपने दोस्तों में सेयर कर दिजिए ताकि आपका दोस्त भी सीख सके और अपना सेल्व डिफेंस कर सके तो भाई मिलते हैं कल एक नए वीडियो में तो आज के लिए इतना ही जय हिंद जय भारत